जय हिंद, मैं सौरभ और एक बार फिर से आप मेरे साथ जुड़ रहे हैं डेली डोज संख्या दो में। आज तारीख है 23 जुलाई 2020 और हम आपके सामने अपना पहला प्रश्न लेकर आने से पहले एक बार फिर से आपको याद दिला देते हैं कि हम हर डेली डोज के लास्ट में आपसे एक प्रश्न जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड होते हैं हम आपसे पूछते हैं और उसका डिटेल एक्सप्लेनेशन भी लास्ट में देते हैं। तो प्लीज़ आप उस प्रश्न को अटेम्प्ट लें, क्योंकि हो सकता है कि उसके फैक्ट्स या फिर वो प्रश्न एज इट इज़ आपके प्रश्न में, आपके एग्जाम पेपर में आ जाए। बढ़ते अपने पहले प्रश्न की तरफ। किस फिल्म अभिनेता ने श्रमिकों के लिए प्रवासी रोजगार ऐप लॉन्च किया? उत्तर है सोनू सूद। सोनू सूद जो है वो हिंदी मूवी के एक्टर हैं, ठीक। और एक बात ध्यान देंगे कि सोनू सूद ने कोविड नाइन्टीन के फर्स्ट लॉकडाउन के दौरान बहुत सारे श्रमिकों को उनके घर पहुंचाने का काम किया था, तब से ये चर्चा में बने हुए हैं। और अब इन्होंने ट्वीट करके लिखा है कि अब बारी है रोजगार की, और उसी के तहत इन्होंने प्रवासी रोजगार ऐप लॉन्च किया है। उस ऐप का वास्तविक नाम जॉब हंट ऐप है, ठीक है, लेकिन वो प्रवासी रोजगार के प्रवासी मजदूरों के लिए ऐप डेडिकेट किया गया, जिस वजह से उसका नाम प्रवासी रोजगार ऐप है, ठीक है। एक बात और भी ध्यान देंगे कि इसमें होगा क्या कि यहाँ पर जाकर के आप अपनी प्रोफाइल डाल देंगे और यहाँ पे बहुत सारे आपके ऑप्शंस होंगे रोजगार के, जिसमें कि आप अपने आप को इनरोल करेंगे और वहाँ से जानकारी इकट्ठा कर पाएंगे, ठीक है, जिसका कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। बढ़ते अपने दूसरे प्रश्न की तरफ। हाल ही में परीक्षण किए गए एंटी गाइडेड मिसाइल ध्रुवास्त्र का पूर्व नाम क्या है? उत्तर है नाग हेलिना। अब ध्यान देंगे कि ये जो एंटी गाइडेड मिसाइल ध्रुवास्त्र, ध्रुवास्त्र यानी ध्रुव शस्त्र पढ़ेंगे इसको, ठीक है, नाग हेली, जिसका पुराना नाम नाग हेलिना है, ध्यान देंगे कि यह पूरी तरीके से स्वदेशी एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, ठीक है, जिसका सफलतापूर्वक उड़ान का परीक्षण कर भी लिया गया। अब वो परीक्षण कहाँ हुआ तो ध्यान देंगे, आपने नाम सुना होगा चांदीपुर का, और चांदीपुर कहाँ है? ओडिशा में। तो ओडिशा में इस एंटी गाइडेड मिसाइल का परीक्षण किया जा चुका है। एक बात और भी ध्यान देंगे कि इसे विकसित किसने किया है, तो इसे विकसित करने का काम डीआरडीओ ने किया। किसने किया है? डीआरडीओ ने, ठीक है। और अभी अभी आपने क्या देखा कि यह जो एंटी गाइडेड मिसाइल है इसका पूरा ना, पूर्व नाम यानी पुराना नाम नाग हेलिना है, अर्थात नाग हेलिना के ही संस्करण पर, या फिर एक वर्ड सुनिएगा आप, नाग हेलिना हेलीकॉप्टर, ठीक, तो नाग हेलिना हेलीकॉप्टर के संस्करण पर ही इसे विकसित किया गया है। अब बढ़ते हैं डीआरडीओ के तरफ, क्योंकि इसमें एक शब्द हमने यूज किया था डीआरडीओ। तो डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या है? Defence research and development organisation. कब स्थापना हुई थी इसकी? उन्नीस सौ अंठावन में, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? दिल्ली।
एक बात और भी ध्यान देंगे कि डीआरडीओ जो है वो पूर्ण तरीके से भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के अधीन है, ठीक है, यानी कि यह 100% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के देखरेख के अंतर्गत है। इसका संस्कृत में मोटो क्या है? बलस्य मूलम विज्ञानम। क्या है? बलस्य मूलम विज्ञानम। और इंग्लिश में क्या है? Strength origin is in knowledge. क्या है? Strength origin is in knowledge, ठीक है। अब एक बात और भी ध्यान देंगे कि कुछ दिन पहले मैंने एक वर्ड यूज किया था पेरेंट एजेंसी। जैसे कि मैंने कहा था कि गूगल की पेरेंट एजेंसी है इनपुट इंक। कौन है? Input Inc. उसी तरीके से डीआरडीओ की पेरेंट एजेंसी कौन है? Ministry of defence. कौन है? Ministry of defence. अब बात आती है कि डीआरडीओ के वर्तमान में चेयरमैन कौन है? तो चेयरमैन है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। कौन है? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न संख्या तीन के तरफ। आभासी जी ट्वेंटी डिजिटल अर्थव्यवस्था मंत्रियों के बैठक को किसने संबोधित किया? उत्तर है रविशंकर प्रसाद। अब ध्यान देंगे कि इस प्रश्न को मैंने डेली डोज संख्या दो सौ छियानवे के प्रश्न संख्या 18 में इन डिटेल आपको बताया हुआ है, और उतना एक्सप्लेनेशन बार बार देना संभव इसलिए नहीं है क्योंकि जो लेंथ है वीडियो का वो काफ़ी बढ़ जाता है, जो टाइमिंग है इसका, जो ड्यूरेशन है वो काफ़ी बढ़ जाता है। तो सिर्फ मैं यहाँ पे इतना आपको बता देता हूँ कि जो रविशंकर, रविशंकर प्रसाद हैं वो कौन है वर्तमान में? सूचना एवं प्रौद्योगिकी मंत्री हैं, ठीक है। और बाकी के डिटेल आप वहीं से देख लेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न संख्या चार के तरफ। ब्रिटेन हांगकांग वासियों को कब से ब्रिटिश नागरिकता प्राप्त करेगा? अब ध्यान देंगे कि ब्रिटेन की जो वर्तमान में गृह मंत्री हैं, ठीक है, वो कौन है? प्रीति पटेल हैं। कौन है? प्रीति पटेल। और ये प्रीति पटेल जो है वो भारतीय मूल की हैं, और इन्होंने ही ऐलान किया है कि हांगकांग के वो सभी निवासी जिनके पास ब्रिटेन का ओवरसीज वीजा है, क्या है? ओवरसीज वीजा है, उन्हें जनवरी 2021 से ब्रिटेन की नागरिकता के लिए योग्य माने जाएंगे, अर्थात वो अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए प्रॉब्लम क्या है कि चाइना जो है वो हांगकांग पे अपना अधिकार दिखाता है, ठीक, और इसी को लेकर के ब्रिटेन और चाइना के बीच उन्नीस सौ चौरासी में एक समझौता भी हुआ था, लेकिन उसको चाइना ने क्या किया था? सीज किया था, उल्लंघन किया था उसका, ठीक है, जिसकी वजह से ब्रिटेन इस बार इस चीज को कह रहा है कि हम उसका काउंटर जवाब दे रहे हैं। और इसी के तहत जिनके पास भी ब्रिटेन के ओवरसीज वीजा होंगे वो ब्रिटेन की नागरिकता के लिए एप्लीकेबल होंगे। और इस तरीके से अनुमान लगाया जा रहा है कि लगभग 30 लाख लोग, कितना? 30 लाख लोग ब्रिटेन की नागरिकता के लिए या फिर जो क्राइटेरिया ब्रिटेन ने रखा है उसको फुलफिल कर रहे हैं। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न संख्या पांच के तरफ। माइल्स फ्रैंकलिन पुरस्कार 2020 किसे दिया गया है? उत्तर है ताराजुन विंच को। और एक बात ध्यान देंगे कि यह जो माइल्स फ्रैंकलिन पुरस्कार दिया जाता है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये दिया जाता है साहित्य के क्षेत्र में, ठीक, यानी लिटरेसी लिटरली के क्षेत्र में, ठीक है। और यहाँ से एक बात और भी आप ध्यान देंगे कि ये अवार्ड कौन देता है? आपने देखा ऑस्ट्रेलिया ने देता है। इनको किस लिए मिला है? तो इनको मिला, इन्होंने एक पुस्तक लिखा, किसने? तारा जुन विंच ने। कौन सा पुस्तक लिखा? The yield. कौन सा? The yield. और the yield पुस्तक लिखने के लिए तारा जुन विंच को माइल्स फ्रैंकलिन पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया, ठीक है। बढ़ते अपने अगले प्रश्न संख्या छह प्रश्न का मैंने एक्सप्लेनेशन दे दिया, सातवें के तरफ। 2020 का संयुक्त राष्ट्र रोली हल्ला मंडेला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? उत्तर है श्रीमती मारियाना वर्दी नोएनिस एवं मोरिसाना कायेट। कौन है? श्रीमती मारियाना वर्दी नोएनिस एवं मारिसान मोरिसाना कायेट, ठीक है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न संख्या आठ के तरफ। वीडियो परामर्श कार्यक्रम ई आई सी यू किसने शुरू किया है? उत्तर है एम्स दिल्ली ने। अब ई आई सी यू का फुल फॉर्म क्या होगा? तो इलेक्ट्रॉनिक इंटेंसिव केयर यूनिट। और ध्यान देंगे कि एक प्रश्न बनाया जा सकता है कि ई आई सी यू क्या है, तो ध्यान देंगे कि यह एक प्रकार का टेली आई सी यू है। क्या है? टेली आई सी यू है। तो सिर्फ इतना ही प्रश्न आपसे इस तरीके का बन सकता है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न संख्या नौ की तरफ। हाल ही में लॉन्च कुरमा मोबाइल ऐप का संबंध किससे है? उत्तर है कछुआ संरक्षण। किससे है? कछुआ संरक्षण से, ठीक है। तो ये वन लाइनर प्रश्न है और इसे आप एज it is याद रखेंगे। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न संख्या दस के तरफ। ये कहाँ के है? फिनलैंड से। अब ध्यान देंगे कि ये है क्या, तो ये एक प्रकार का रेसिंग ड्राइवर गेम है, ठीक, जिसमें कि अभी अभी मैंने एक नाम लिया माइकल सुमाकर। तो माइकल सुमाकर जो हैं वो जर्मन रिटायर्ड रेसिंग ड्राइवर हैं, ठीक, जिनकी बराबरी किसने कर ली है? लुइस हैमिल्टन ने कर ली है, ठीक है। अब बात जब हंगरी की आई है तो हंगरी के की राजधानी कहाँ है? बुडापेस्ट। और इसके राष्ट्रपति कौन है? जोना जानोस एडर। और मुद्रा क्या है? हंगेरियन फोरिंट। क्या है? हंगेरियन फोरिंट। और ये जो चैंपियनशिप हुआ था वो कौन सा रेस था? तो ध्यान देंगे यह फार्मूला वन का वर्ल्ड चैंपियनशिप का तीसरा रेस था। कौन सा था? तीसरा रेस था। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न संख्या 11 के तरफ। सोलर ऑर्बिटर मिशन में कौन सी एजेंसियां साझेदार हैं? उत्तर है यूरोपियन स्पेस एजेंसी एवं नासा। अब ध्यान देंगे यहां पे कि ये है क्या, ठीक है। तो ये है एक स्पेस, एक सैटेलाइट मिशन है। क्या है? एक सैटेलाइट मिशन है जिसमें हमने एक नाम लिया यूरोपीय स्पेस एजेंसी का। तो यूरोपियन स्पेस एजेंसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? पेरिस में, और पेरिस कहाँ है? फ्रांस, ठीक है। एक बात और भी आप ध्यान देंगे कि एक शब्द हमने और भी बताया आपको, नासा। तो नासा के बारे में हम कुछ जान लेते हैं, जैसे कि नासा जो है वो एक इंडिपेंडेंट एजेंसी है, किसकी? यूनाइटेड स्टेट फेडरल गवर्नमेंट की, ठीक है। अब एक बात और, नासा का फुल फॉर्म क्या है? National aeronautics and space administration. कभी-कभी यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव देता है जो कि गलत है, क्या होना चाहिए? एडमिनिस्ट्रेशन। कब फॉर्मेशन हुआ था इसका? तो 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को। अब एक इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ से और नासा के बारे में जानते हैं कि जो नासा है इसको पहले नाका के नाम से जाना जाता था, एन ए सी ए, ठीक, जिसका फुल फॉर्म होगा नेशनल एडवाइजरी कमेटी फॉर, क्या होगा? National advisory committee for aeronautics, ठीक है। और नाका के नाम से 1915 से लेकर उन्नीस तक यह कार्यरत रहा। उसके बाद उन्नीस में इसे नासा के नाम से परिवर्तित कर दिया गया, ठीक है। अब इस तरीके से नासा का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो वाशिंगटन डीसी, कहाँ? United States. और इसका मोटो क्या है? क्योंकि मोटो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो इसका मोटो है for the benefits of all, यानी कि सभी के लिए लाभकारी। अब इसके एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? तो जिम ब्रिडेनस्टीन है। कौन है? जिम ब्रिडेनस्टीन है, ठीक है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न संख्या 12 की तरफ। सैन्य उपकरणों को I L seventy six विमान से नीचे गिराने हेतु P seven heavy drop system किसने विकसित किया? उत्तर है डी आर डी ओ, ठीक है। ध्यान देंगे आप कि I L seventy six एक विमान है, ठीक है, और जो कि क्या करता है कि मालवाहक का काम करता है। जैसे युद्ध के दौरान जो गोले बारूद या इस तरीके के जो भी सामग्री हैं उनको पहुंचाने का काम करता है। इसमें एक नया चीज डीआरडीओ ने यह डेवलप किया है कि पी सेवन के तहत, ठीक, पी सेवन के तहत सात टन तक का, कितने टन तक का? सात टन तक का कोई भी ये गोला बारूद या कुछ भी किसी भी जगह पर आसानी से ड्रॉप कराया जा सकता है। और जब ये परीक्षण कराया गया तो उसमें पाया गया कि लगभग 250 किलोमीटर की रफ्तार से ये विमान आगे की तरफ बढ़ रही थी और पी सेवन की सहायता से क्या कराया गया, सात टन तक के सामान को इजीली ड्रॉप कराया गया और इसके दो परीक्षण हुए और दोनों परीक्षण क्या रहे, सफल रहे। ठीक, तो पी सेवन लगने के बाद अब कहीं भी, जैसे कुछ जगह ऐसे होते हैं जहां पर कि वाहन का पहुंचना आसानी से मुश्किल होता है और उस जगह पर हथियार या फिर युद्ध के दौरान कोई भी सामग्री पहुंचाने में बहुत समस्या होती है, तो अब पी सेवन की वजह से ये भारत के लिए आसान हो गया। ठीक, अब ध्यान देंगे एक वर्ड यहाँ पे है डी आर डी ओ, और D D R D O के बारे में अभी मैंने कुछ ही देर पहले आपको बताया है, तो वहीं से आप सीख लेंगे। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। सैप इंडिया ने युवाओं को कौशल प्रशिक्षण हेतु किसके साथ साझेदारी की है? उत्तर है यूनिसेफ। क्या? यूनिसेफ। और यूनिसेफ, यूनिसेफ के बारे में भी मैंने अभी कुछ देर पहले आपको बताया, तो उम्मीद करते हैं कि आप ये भी चीज वहीं से देख लेंगे। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न संख्या चौदह की तरफ। दक्षिण कोरिया का पहला सैन्य उपग्रह कौन सा है? उत्तर है एनासिस टू। कौन है? एनासिस टू या फिर सेकंड भी बोल सकते हैं। अब ध्यान देंगे कि एनासिस टू के बारे में कुछ जाने का प्रयास करते हैं। ध्यान देंगे कि एक वर्ड हमने आपको पिछले डेली डोज संख्या में मेंशन किया था स्पेस एक्स। तो स्पेस एक्स के द्वारा दक्षिण कोरिया के पहले सैन्य उपग्रह एनासिस टू को सक्सेसफुली लॉन्च किया गया, यानी एनासिस सेकेंड भी इसको बोल सकते हैं। ठीक है, इस उपग्रह को फाल्कन नाइन रॉकेट द्वारा भूस्थिर अंतरण कक्षा में स्थापित किया गया था। हमने ये बात भी बताया था कि किसी भी चीज उपग्रह को कहीं ले जाने के लिए रॉकेट की जरूरत होती है और जिस रॉकेट का उसमें इस्तेमाल हुआ रहता है उसका नाम हमें जरूर ध्यान रखना चाहिए। जैसे सुबह में मैंने एक वर्ड यूज किया था पी एस एल वी, यानी पिछले डेली डोज में, तो आप उसे भी जाकर के ध्यान से देखेंगे। अब आगे बढ़ते हैं इसे में कि इसे यानी किसको, एनासिस सेकंड को, इसे अमेरिका के फ्लोरिडा में स्थित Cape Canaveral air force station से लॉन्च किया गया। किसे? एनासिस सेकंड को। इसके बाद दक्षिण कोरिया सैन्य संचार उपग्रह रैंकिंग में कौन सा देश बन गया? दसवां। यानी कि एनासिस सेकंड के सक्सेसफुली लॉन्च के बाद दक्षिण कोरिया की वर्ल्ड वाइड रैंकिंग कितनी हो गई, किस चीज में? तो सैन्य संचार उपग्रह में कौन सी हो गई है? दसवीं हो गई है। ठीक है, अब एक बात और, एनासिस सेकंड के बारे में कुछ और भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिनको जानते हैं। तो एनासिस सेकंड इससे पहले कमिट स्टैट कॉम फर्स्ट के नाम से जाना जाता था, K M I T S A T C O M, ठीक है, के नाम से जाना गया था। अब एक बात और भी ध्यान देंगे कि यह जो है वो कोरोसेट फाइव और एनासिस फर्स्ट का जो उपग्रह है उनका स्थान लेगा। कौन? एनासिस सेकंड। एक बात और भी ध्यान देंगे कि इस उपग्रह का अंतरिक्ष यान एयरबस के यूरो स्टार ई थ्री थाउजेंड उपग्रह बस पर आधारित है, ठीक है। और इस तरीके से इस प्रश्न में हमने इतनी जानकारी इकट्ठा करी। अब इसी के साथ एक वर्ड और भी आया, क्या? South Korea. तो साउथ कोरिया के जो राष्ट्रपति हैं वो कौन है? मून जे इन। और राजधानी कहाँ है सबको पता होगी, सियोल। मुद्रा क्या है? दक्षिण कोरियाई वॉन, ठीक है। और जब बात स्पेस एक्स की आई थी तो स्पेस एक्स के संस्थापक और सीईओ दोनों एक ही व्यक्ति हैं, इसलिए इनका नाम हम जान लेते हैं। कौन है? एलन मस्क। कौन है? एलन मस्क। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 2002 में। और हेडक्वार्टर कहाँ है? कैलिफोर्निया यूएसए। कहाँ है? कैलिफोर्निया यूएसए। और स्पेस एक्स के अध्यक्ष कौन है? ग्वेने शॉटवेल। कौन है? ग्वेने शॉटवेल। बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न संख्या 15 की तरफ। हाल ही में वायु सैन्य कमांडरों का सम्मेलन कहाँ हुआ था? उत्तर है वायु भवन नई दिल्ली। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न संख्या 16 की तरफ। डीआरडीओ ने भारतीय सेना को कौन सा ड्रोन उपलब्ध कराया है? उत्तर है भारत। और डीआरडीओ के बारे में मैंने अभी कुछ ही देर पहले चर्चा करी है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न संख्या 17 की तरफ। भारत का सबसे बड़ा रिएक्टर काकरापार की तीसरी इकाई की क्षमता कितनी है? उत्तर है 700 मेगावाट। कितनी है? 700 मेगावाट। अब ये रहे आज के आपके डेली डोज के जो कंटेंट, ठीक है। और फिर मिलेंगे हम आपके साथ अगले डेली डोज संख्या में। तब तक के लिए जय हिंद। और आप जरूर जो भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं उसका जवाब देने का प्रयास करें। एक बार फिर से जय हिंद।